घर पर मिठाइयाँ तो आपने कई तरह की बनाई होंगी, लेकिन आज मैं जो रेसिपी बता रही हूँ आपको, ये बहुत ज़्यादा आसान और केवल इसमें दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, दूध और चीनी। तो चलिए बनाते हैं ये टेस्टी सी मिठाई। कौन सी मिठाई है वो आपको आगे पता चलेगा, तो वीडियो पूरा देखें, स्किप ना करें, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है। तो इस दिवाली आप भी बनाइए इस मिठाई को और मुझे ज़रूर बताइए कैसी बनी आपकी मिठाई। इस मिठाई को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक लीटर मिल्क लिया है, अमूल गोल्ड का लिया है जो फुल क्रीम होता है। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक कटोरी चीनी और घी लिया है। इसके बाद ये तीन चीज़ें हमें चाहिए और उसके बाद हम कढ़ाई में दूध को डाल देंगे। दूध को डालने के बाद हमें इसको बीच-बीच में हिलाते भी रहना है। जो साइड में कढ़ाई के दूध लग जाता है उसको भी हमें खुरच कर उसको हमें कर लेना है दूध के अंदर। इसी तरह से हमें हिलाते हुए करना है। बाकी आप जो है बीच-बीच में हिलाएं, नहीं तो तली में लग सकता है। और एक ख़ास बात का ध्यान रखना है कि जिस बर्तन में आप बनाते हैं इस मिठाई को, तो उसकी तली थोड़ी हैवी होनी चाहिए, जिससे कि ये नीचे तली में लगे नहीं। ये मिठाई बहुत आसान है बनाना, बहुत जल्दी बन जाती है। सिर्फ आपको थोड़ी देर की मेहनत से आप एक बहुत अच्छी सी मिठाई घर में एकदम प्योर बिना किसी मिलावट के बना सकते हैं। उधर दूध जब तक गाढ़ा होता है तब तक हम यहाँ पे एक केक का टिन लेंगे जिसमें हम केक बनाते हैं। अगर आपके पास ये ना हो तो आप थाली में भी घी लगा के ग्रीस कर लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये दूध जो हम पका रहे थे वो काफ़ी थिक होने लगा है। इसको बीच बीच में बस इसी बात का हमें ध्यान रखना है कि बीच में हिलाते रहना है। अब इसके अंदर हम थोड़ा थिक हो गया है तब हम इसके अंदर शुगर ऐड करेंगे। अगर आप पहले ही ऐड कर देंगे तो दूध को गाढ़ा होने में काफ़ी टाइम लगेगा, क्योंकि जो शुगर है वो अंदर जाके मेल्ट हो जाती है, तो उसकी जो जो थिकनेस है वो कम हो जाएगी। इसलिए शुगर को हम इस स्टेज पे मिलाएंगे, इस बात का आपको ध्यान देना है। तो क्योंकि अभी देखिए मार्केट में अभी है दिवाली, तो इस टाइम पे बहुत ज़्यादा मावे में मिलावट आती है, तो इसलिए आप घर में इसको बना के आप अपने घर के लोगों को खिलाएं, मेहमानों को खिलाएं। अब हम जो है यहाँ पे क्या करेंगे, एक आधा नींबू लेंगे और इसके हम पाँच से छः ड्रॉप ले लेंगे। और यहाँ पे जब इस स्टेज पे आ जाए ना, इतना ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। जब देखिए ये कितनी थिकनेस हो गई है इसकी, इतना जब हो जाए तब आपको इसके अंदर घी डालना है। आज जो हमने आधा कटोरी घी लिया था उससे थोड़ा सा हमें डालना है और साथ में इसको घी को अंदर मिक्स कर देना है और अच्छे से ऐड करने के बाद, मिक्स करने के बाद आप देखेंगे कि जो है ये घी हम यहाँ पे इसलिए थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते हैं, एक साथ हमें ऐड नहीं करना है। और फिर ये घी जैसे जैसे आप डालते जाएंगे ना, उसी तरीके से ये थोड़ा थोड़ा फटता जाएगा। अब यहाँ पे हम डाल देंगे नींबू, जो हमने नींबू के छः ड्रॉप लिए थे ना, पाँच से छः, हाफ नींबू का थोड़ा पार्ट लेना है हमें। अब घी और नींबू डाल के इसको हमें कंटिन्यू हिलाते रहना है। नींबू की मात्रा ज़्यादा नहीं करनी है, नहीं तो फिर वो खट्टा खट्टा लगेगा। तो हम बना रहे हैं मिल्क केक घर पर बहुत आसानी तरीके से। देखिए मिल्क इसमें फटने की वजह से इस जो मिल्क के अंदर आप देखते हैं ना दानेदार कण से होते हैं, वैसे ही यहाँ इस स्टेज पे ये कण बनने लगेंगे। और हमें इस स्टेज पे काफ़ी मतलब इसको हिलाते रहना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और जले नहीं, तली में लगे नहीं, इस बात का हमको ध्यान देना है। तो देखिए एकदम एक कलर भी चेंज होने लगा है और साथ में इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं कैसी हो गई है। तो है ना बहुत आसान बनाना, घर पे आप आसानी से बना सकते हैं। तो बस अब देखिए इसको थोड़ा-थोड़ा हम इसी तरह हिलाते हुए इसको हम जो है पकाते रहेंगे जब तक कि ये थोड़ा सा जमाने के स्टेज तक नहीं आ जाता है। तो बस अब ये स्टेज इसकी पूरी हो चुकी है। देखिए कलर भी चेंज हो गया है और जितना घी था सब हो गया है एब्जॉर्ब। तो अब हम जो टीन लिए थे उसमें हम इसको डाल देंगे। देखिए हमने डाल दिया है और फटाफट इसको हमें फैला देना है। इसको फैलाने के बाद हमको जो है इसको अब दो घंटे के लिए बाहर ऐसे ही छोड़ देना है। अगर आप जल्दी में जमाना चाहते हैं तो फिर आप इसको फ्रीज में भी रख सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने छोड़ दिया था और अब ये जो है एकदम सेट हो गया है। तो हम एक प्लेट में लेंगे और इसको निकाल लेंगे, डीमोल्ड कर लेंगे। साइड साइड से नाइफ़ की हेल्प से इस तरीके से कर देंगे ताकि ये निकलने में आसानी हो, आपका जो हाँ मिल्क है, केक है, वो अच्छा बने। थोड़ा सा इसको टैप टैप कर देंगे तो ये आसानी से निकल जाता है। तो देखिए कितनी आसानी से निकल गया और एकदम परफेक्ट बना है ये मिल्क केक। और खाने में जो घर की मिठाइयाँ होती हैं ना, वो सच में बहुत टेस्टी लगती हैं। आप एक बार ज़रूर इस मिठाई को बनाइए और खाइए और बताइए कि ये मिठाई आपकी कैसी बनी। बहुत अच्छी बनती है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन फटाफट मिलती रहे जब भी मैं ये वीडियो डालूं अपने चैनल पे। तो देखिए यहाँ पे हम इसको काट लेंगे। आप अपने मनचाहे आकार में काट सकते हैं, लेकिन जो मिल्क केक होता है ना, वो लंबे लंबे में ही काटा जाता है। आप मार्केट का भी देखे होंगे कि इसी तरह से लंबाई के शेप में होता है और मिल्क केक। अब पतला मोटा जैसी भी आपको कट करना हो वैसा आप कर सकते हैं। मैं इसको बस दो पार्ट में करूँगी। एकदम मैं जो मार्केट वाला लुक होता है ना वही देने वाली हूँ। तो देखिए एकदम परफेक्ट हमारी मिठाई तैयार है और आपको मैं इसको उठा के दिखाती हूँ, तोड़ के दिखाती हूँ कितनी परफेक्ट ये मिठाई बनी है। अगर आपने एक बार बना लिया ना तो हर त्यौहार पे यही वाली मिठाई आप लोग बना के खाएंगे और खिलाएंगे। मैं जल्द ही आपके साथ गुलाब जामुन की रेसिपी भी जल्द ही शेयर करूंगी, तो आप सब बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए और आप सभी को हैप्पी दिवाली। आज है छोटी दिवाली, तो इसकी एडिटिंग मैं आज ही कर रही हूँ। तो आप सभी को बहुत बहुत, आप सभी के घर में खुशियाँ आएँ, बहुत सारे त्यौहार को अच्छे से सेलिब्रेट करें, अपने घरों में मिठाइयाँ बनाएं। तो बस यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पिस्ता से डेकोरेट कर दिया है।
उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगा। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर करें, इससे हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। आगे हम और भी अच्छी अच्छी वीडियो आपके साथ शेयर करें और आप सब भी बनाएं, खाएं और हमें ज़रूर बताएं। मिलती हूँ मैं अपनी अगली वीडियो के साथ, तब तक आप अपना बहुत ख्याल रखें। Happy Diwali all of.